नमस्कार साथियों, आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है ABHYAAS AGRI ACADEMY के यूट्यूब चैनल में। मैं आपका दोस्त Girraj सर। दोस्तों स्टार्ट करते हैं हमारी जो MCQ सीरीज चल रही है, आज उसका पार्ट नंबर 6 है। ये जो MCQ series है AGRICULTURE के सभी कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। अगर आप मध्य प्रदेश के अंदर आने वाली जो वैकेंसीज हैं जैसे RHEO, SSDO, QUALITY CONTROLLER, इसके बाद है ना डिस्ट्रिक्ट मैनेजर, इसके लिए आप एक टेस्ट सीरीज खरीदना चाहते हैं या फिर आप रिकॉर्डेड या लाइव क्लासेस लेना चाहते हैं तो आप हमारी एप्लीकेशन से ले सकते हैं। अगर आप ओनली टेस्ट सीरीज लेना चाहते हैं तो आपको well topic wise test series, topic wise, ठीक है, topic wise test series plus full length test series आपको दोनों अवेलेबल है ना। फुल लेंथ टेस्ट सीरीज आपको दोनों मिल जाएगी मात्र 350 के अंदर। या आप IBPS-AFO की कंप्लीट प्रिपरेशन करना चाहते हैं, ठीक है, 2022-23 के लिए, तो इसका ऑनलाइन कोर्स 1 मार्च से स्टार्ट हो चुका है दोस्तों, 1 ईयर वैलिडिटी के साथ, ओनली ढाई हज़ार रुपये के अंदर। चलिए आप हमारे Telegram channel से ज़रूर जुड़ना इसकी पीडीएफ के लिए, इंस्टाग्राम पे भी आप फॉलो कर सकते हैं मुझे। इन सब के लिए आपको क्या करना है, अगर आपको कोई भी कोर्स लेना है, टेस्ट सीरीज लेना है, इसके आपको ABHYAAS AGRI ACADEMY की एप्लीकेशन को डाउनलोड करना है सिंपली, ठीक है। चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है कि आर क्यू है ना, respiratory quotient, R Q is defined at. इसको हिंदी में क्या कहते हैं, मैं हिंदी में भी आपको यहाँ पर लिख देता हूँ। इसको हिंदी में कहते हैं हम श्वसन गुणांक, ठीक है, हिंदी में क्या कहते हैं इसको हम श्वसन गुणांक। यहाँ पर आज जो हम क्वेश्चन डिस्कस करने वाले हैं, आज जो क्वेश्चन डिस्कस करेंगे वो हम फोटोसिंथेसिस रेस्पिरेशन के करने वाले हैं, क्योंकि इनका पोर्शन बहुत ज़्यादा आता है एग्जाम में और बहुत सारे AGRICULTURE स्टूडेंटों को है ना इस टॉपिक में प्लांट फिजियोलॉजी के अंदर क्या होती है, बहुत ही ज़्यादा दिक्कत आती है। इसलिए आज हम जो डिस्कस करेंगे वो इसी के बारे में डिस्कस करने वाले हैं, तो आप इस वीडियो के अंत तक बने रहिए। तो यहाँ पर है कि आर क्यू क्या होता है ना, आर क्यू देखो क्या होता है कि रेस्पिरेशन, हमको ये पता है कि रेस्पिरेशन में कौन सी गैस निकलती है, श्वसन है ना, तो रेस्पिरेशन में कोई भी ऑर्गेनिज्म हो, चाहे वो प्लांट हो, कुछ भी हो, रेस्पिरेशन के अंदर हमेशा सी ओ टू गैस क्या होती है, रिलीज होती है हमेशा। श्वसन के अंदर रेस्पिरेशन में कौन सी गैस निकलती है, तो आंसर है सी ओ टू गैस निकलती है। तो ऊपर क्या आएगा, तो आंसर है वॉल्यूम ऑफ सी ओ टू है ना, वॉल्यूम ऑफ सी ओ टू आएगा, ठीक है। नीचे क्या आएगा, तो आंसर है वॉल्यूम ऑफ ओ टू, ठीक है, या फिर ये यहाँ पर आप लिख सकते हैं रिलीज्ड, ठीक है, क्या, और यहाँ पर इनटेक, मतलब कि श्वसन के दौरान छोड़ी गई, श्वसन के दौरान छोड़ी गई सी ओ टू का अनुपात और श्वसन के दौरान, ठीक है, ली गई ओ टू का आयतन, ठीक है, वॉल्यूम, इस अनुपात को क्या कहते हैं, आर क्यू कहते हैं। ये तो हो गया फॉर्मूला। अब एग्जाम में क्या पूछा जाता है यहाँ से, ठीक है, अलग-अलग जो रेस्पिरेटरी सबस्ट्रेट होते हैं, जैसे कार्बोहाइड्रेट होता है, फैट होता है, प्रोटीन होती है, है ना, ये जो रेस्पिरेटरी सबस्ट्रेट होते हैं इनकी आर क्यू वैल्यू आपसे एग्जाम में पूछी जाती है। जैसे आपसे पूछेंगे एग्जाम के अंदर कि भाई कार्बोहाइड्रेट की आर क्यू कितना होता है, ठीक है, आपसे क्या पूछेंगे कि कार्बोहाइड्रेट जो होता है इसका आर क्यू कितना होता है, तो कार्बोहाइड्रेट का आर क्यू कितना होता है, 1 होता है, ठीक है। Then इसके बाद आपसे पूछेंगे सर फैट का कितना होता है, फैट का लेस देन 1 होता है, ठीक है, 0.7 होता है।
ठीक है, प्रोटीन का कितना होता है? तो प्रोटीन का आप याद रखेंगे पॉइंट एट से लेकर पॉइंट नाइन, मतलब लेस देन वन, इसको आप याद रखना। क्या एक से ज़्यादा हो सकता है? यस, एक से ज़्यादा भी हो सकता है। किसका? जो मैलिक एसिड होता है, जैसे आप मैलिक एसिड है ना, मैलिक एसिड कितना होता है? वन पॉइंट थ्री थ्री, ठीक है। सिट्रिक एसिड, तो सिट्रिक एसिड का होता है, याद रखेंगे आप वन पॉइंट थ्री। ऑक्सैलिक एसिड का कितना होता है? ऑक्सैलिक एसिड कितना होता है? फोर पॉइंट वन, ठीक है, इसका चार होता है। इसके बाद क्या जीरो हो सकता है क्या? यस, जो कैम प्लांट्स होते हैं उनके दिन के समय, कैम प्लांट्स जो होते हैं उनमें डे टाइम में जो रहता है ना, ठीक है, डे टाइम में जीरो होता है, ठीक है, क्या होता है? जीरो होता है। क्या इनफाइनाइट ही हो सकता है? यस, क्या हो सकता है? अनंत भी हो सकता है। कब? एनारोबिक कंडीशन में, याद रखना आप, एनारोबिक कंडीशन जो होती है, एनारोबिक कंडीशन, कौन सी कंडीशन? एनारोबिक कंडीशन। तो एनारोबिक कंडीशन जो होती है उसके अंदर क्या होता है आपको पता है, एनारोबिक में ऑक्सीजन नहीं होती। अब आपको पता है कि C O two upon O two है, अगर ओ टू क्या रहेगी? जीरो। जब हम किसी भी संख्या को जीरो से डिवाइड करते हैं तो वैल्यू कितनी आती है? इनफाइनाइट, अनंत, है ना। तो एनारोबिक रेस्पिरेशन में क्या आएगा? आर क्यू की वैल्यू अनंत आती है। तो आई होप आपको सारी चीजें समझ आ गई होंगी। एक क्वेश्चन और एग्जाम में पूछा जाता है क्या कि आर क्यू को मेजर किससे करते हैं? आर क्यू जो है, ठीक है, गैंगनोन्स रेस्पायरोमीटर नाम का इंस्ट्रूमेंट आता है, याद रखना, गैंगनोन्स रेस्पायरोमीटर नाम के इस इंस्ट्रूमेंट से क्या करते हैं हम? आर क्यू की वैल्यू मेजर करते हैं। चलिए अगला क्वेश्चन है कि pyruvic acid is form during, ठीक है, पायरुविक एसिड किस अभिक्रिया में बनता है? तो क्या क्रेब्स साइकिल में बनता है, क्या ग्लाइकोलाइसिस में, क्या ऑर्निथिन साइकिल या केल्विन साइकिल, है ना। तो देखो, है ना, पायरुविक एसिड जो होता है ग्लाइकोलाइसिस का अंतिम उत्पाद होता है। पायरुविक एसिड क्या होता है? तो pyruvic acid is the end product of glycolysis, ठीक है। ग्लाइकोलाइसिस आपको मालूम होगा कि ग्लाइकोलाइसिस अभिक्रिया जो होती है, ठीक है, ये श्वसन रेस्पिरेशन की एक अभिक्रिया होती है, ठीक है, श्वसन की है ना, रेस्पिरेशन का पहला स्टेप ही क्या होती है? ग्लाइकोलाइसिस होती है, जिसको हम ईएमपी पाथवे भी कहते हैं। क्या कहते हैं इसको हम? ईएमपी पाथवे भी कहते हैं। क्या कहते हैं इसको हम? ईएमपी पाथवे भी कहते हैं। तो इस अभिक्रिया का जो एंड प्रोडक्ट होता है वो क्या होता है? पायरुविक एसिड। याद रखना क्या होता है? ग्लाइकोलाइसिस का अंतिम उत्पाद पायरुविक एसिड। चलिए क्वेश्चन नंबर थ्री है कि which one of the following element are essential for the photolysis of water, ठीक है। अभी क्वेश्चन क्या है कि जो प्रकाश संश्लेषण है, फोटोसिंथेसिस में आपको पता है कि ऑक्सीजन गैस निकलती है, आपको मालूम होगा कि ये फोटोसिंथेसिस की रिएक्शन है, ठीक है, ये फोटोसिंथेसिस की रिएक्शन है, ठीक है। C six H twelve O six plus six H two O plus six O two, ये फोटोसिंथेसिस की रिएक्शन है, ठीक है। अब प्रकाश संश्लेषण में जो ऑक्सीजन गैस निकल रही है ये वाली है ना, फोटोसिंथेसिस में जो ऑक्सीजन गैस निकलती है ये वाली, ये आती कहाँ से है? ऐसे आपसे एग्जाम में पूछेंगे कि फोटोसिंथेसिस में जो गैस रिलीज होती है वो आती कहाँ से है, तो आपको बताना वाटर से। ये कहाँ से आती है? तो आंसर वाटर से आती है। वाटर का क्या होता है? ऑक्सीडेशन। क्या होता है? वाटर का ऑक्सीडेशन होता है ना, इसी ऑक्सीडेशन को यहाँ पर बोलते हैं फोटोलाइसिस, ठीक है।
क्या कहते हैं इसे हम? इसे कहते हैं हम फोटोलाइसिस। क्या कहते हैं इसे हम? फोटोलाइसिस कहते हैं, याद रखना ना। इसी ऑक्सीडेशन को क्या कहते हैं हम? फोटोलाइसिस कहते हैं। तो जब ये फोटोलाइसिस होता है, ठीक है, वाटर टूटता है, ऑक्सीजन गैस निकलती है, क्लियर, तो क्या होता है यहाँ पर कुछ कुछ अलग है ना एलिमेंट की आवश्यकता होती है। कौन कौन से एलिमेंट? तो आंसर याद रखना एम एन, ठीक है, क्लोरीन और कैल्शियम, ठीक है, ये तीन एलिमेंट क्या होते हैं जरूरी। तो यहाँ पर देखते हैं कैल्शियम है, आयरन है, एम एन है, क्लोरीन है, ठीक है, तो ये वाला, ठीक है, आंसर हो जाएगा एम एन क्लोरीन, क्योंकि इसके अलावा और कोई कॉपर है, ठीक है, क्या है कॉपर, तो कॉपर तो हो ही नहीं सकता है ना, आयरन नहीं हो सकता, जिंक ये नहीं हो सकता, तो आंसर क्या होगा मैग्नीज और क्लोरीन। तो I hope आपको या समझ आया होगा कि कौन सा एलिमेंट जरूरी होता है। चलिए क्वेश्चन नंबर चार, क्वेश्चन नंबर चार क्या है, ये structure is known as the peroxisome is associate with, एक स्ट्रक्चर होता है कोशिका के अंदर एक संरचना पाई जाती है जिसका नाम होता है परऑक्सीसोम। अभी जो परऑक्सीसोम नाम की संरचना होती है ये किससे, किस अभिक्रिया से जुड़ी होती है ना, ये पूछा जा रहा है कि ये संरचना परऑक्सीसोम है किसके साथ जुड़ी होती है, क्या फोटोसिंथेसिस के साथ, क्या श्वसन के साथ रेस्पिरेशन, क्या फोटो रेस्पिरेशन प्रकाशीय श्वसन, ठीक है, इसको बोलते हैं प्रकाश श्वसन, क्या प्रकाश श्वसन के साथ जुड़ी होती है, क्या प्रकाश श्वसन के साथ, या फोटोफॉस्फोरिलेशन, ठीक है। तो इसका करेक्ट आंसर है कि ये फोटो रेस्पिरेशन किसके साथ, फोटो रेस्पिरेशन होती है, ठीक है, प्रकाशीय श्वसन जिसे हम कहते हैं प्रकाश, इसके साथ जुड़ी होती है। तो याद रखना कौन कौन से, ठीक है, फोटो रेस्पिरेशन से एग्जाम में बहुत ज्यादा प्रश्न पूछे जाते हैं, ठीक है। फोटो रेस्पिरेशन एक हार्मफुल रिएक्शन होती है। सी थ्री प्लांट जो होते हैं ना, C three plant, C three plant में पाई जाने वाली वाली हार्मफुल रिएक्शन होती है, ठीक है, कौन सी, तो आंसर है फोटो रेस्पिरेशन। अब इसके अंदर तीन एलिमेंट काम करते हैं, तीन जो अपनी संरचना है याद रखना, एक है क्लोरोप्लास्ट, ठीक है, परऑक्सीसोम, परऑक्सीसोम और एक माइटोकॉन्ड्रिया। फोटो रेस्पिरेशन की अभिक्रिया में है ना ये तीनों काम करते हैं, आपको याद रखना है कौन कौन से, क्लोरोप्लास्ट, परऑक्सीसोम, माइटोकॉन्ड्रिया, ये तीनों क्या करते हैं, कार्य करते हैं, किसमें, इसके अंदर, फोटो रेस्पिरेशन के अंदर। चलिए आगे बढ़े अपन। ये जो लिखा ना फोटो फॉस्फोरिलेशन, इसका मतलब होता है लाइट की प्रेजेंस में एटीपी बनना, है ना, एडीपी प्लस आईपी, ठीक है, लाइट की, लाइट से एटीपी, प्रकाश की उपस्थिति में एटीपी का बनना फोटोफॉस्फोरिलेशन कहलाता है। क्वेश्चन नंबर पांच, in anaerobic respiration the number of ATP molecules produce, है ना, अवायु श्वसन में, ठीक है, कितने एटीपी प्राप्त होते हैं, तो अवायु श्वसन के अंदर जो होता है एनारोबिक रेस्पिरेशन, ठीक है, ऐसे ग्लाइकोलाइसिस होती है, तो ग्लाइकोलाइसिस में एनारोबिक रेस्पिरेशन ही चलता है, तो वहां पर हमको सिर्फ कितने एटीपी का लाभ होता है याद रखना है, कितने, दो एटीपी का लाभ होता है। एनारोबिक रेस्पिरेशन में कितने, दो एटीपी का हमको लाभ होता है।
चलिए क्वेश्चन नंबर सिक्स है कि Kranz anatomy is it found in leaves of, है ना, कि क्रांज एनाटॉमी किसमें पाई जाती है? तो क्रांज एनाटॉमी पाई जाती है दोस्तों ओनली सी फोर प्लांट में, ठीक है। किसमें पाई जाती है? सी फोर। क्या सी थ्री या कैम क्या इनमें पाई जाती है? नहीं पाई जाती। याद रखना क्रांज एनाटॉमी सिर्फ और सिर्फ किसमें पाई जाती है? सी फोर प्लांट में। अब आपके दिमाग में शायद कभी-कभी ये प्रश्न आया होगा कि मास्टर जी कि आखिर ये कैम प्लांट, जो सॉरी सी फोर प्लांट के अंदर क्रांज एनाटॉमी आखिर है क्या ये? अभी तक हमको ये समझ में नहीं आता कि आखिर ये क्रांज एनाटॉमी क्या है। तो देखो क्रांज एनाटॉमी एक प्रकार से क्या है, पत्ती के अंदर दो प्रकार की कोशिकाएं पाई जाती हैं। ये जो होती है ना, ठीक है, लीफ, ऐसे शुगर कैन है, मक्का है, इनकी लीव्स के अंदर क्या होता है कि जो वेस्कुलर बंडल्स होते हैं ना, जो वेस्कुलर बंडल्स होते हैं जैसे जाइलम फ्लोएम, संवहन पूल, वेस्कुलर बंडल जो होते हैं, वेस्कुलर बंडल के चारों ओर क्या होते हैं, स्पेशल टाइप की बंडल शीथ सेल पाई जाती है, है ना। क्या होता है कि जो क-, ये प-, ऐसे लीफ है किसकी, मक्का की, है ना, तो मक्का की लीफ जो है इनके अंदर दो प्रकार की कोशिकाएं पाई जाती हैं। क्या पाई जाती है? कोशिकाएं। एक होती है म्यूजोफिल सेल और एक होती है स्पेशल टाइप की बंडल सेल। उसी को हम क्रांज एनाटॉमी कहते हैं कि दो प्रकार की कोशिकाओं का होना, है ना, म्यूजोफिल और दूसरी कौन सी, बंडल, बंडल शीथ सेल, ठीक है, बंडल शीथ सेल। बात समझ में आ गई। तो इसी प्रकार की जो संरचना होती है पूरी सेल के अंदर, ठीक है, पत्ती के अंदर, उसी को बोलते हैं क्रांज एनाटॉमी, है ना। क्या कहते हैं? क्रांज एनाटॉमी। तो इसी को क्या बोलते हैं, ये किसमें पाई जाएगी? सी फोर प्लांटों के अंदर, जैसे मक्का, शुगर केन, बाजरा, सोरगम, इन सभी के अंदर। चलिए क्वेश्चन नंबर सेवन है, yeast is used in the formation of. भाई ईस्ट जो होती है तो ईस्ट का उपयोग किसमें किया जाता है? तो ईस्ट का उपयोग किया जाता है एल्कोहल बनाने में। क्या बनाने में? एल्कोहल। ईस्ट क्या है? तो याद रखना ईस्ट एक फंगस है। क्या है? फंगस। ईस्ट एक फंगस होती है। फंगस मतलब कवक, फफूंद, ठीक है। अब ये कैसी फंगस है, ये किस प्रकार की फंगस होती है? ये जो फंगस होती है एक कोश की, ये अपवाद है, fungus are generally multi cellular होती है। कवक जो होती है क्या होती है? मल्टी सेलुलर होती है, बहुकोशिकीय होती है। लेकिन ईस्ट क्या होती है? एक एक कोशिकीय फंगस होती है। क्या होती है? यूनिसेलुलर। याद रखना कैसी होती है? यूनिसेलुलर फंगस। जबकि है ना फंगस होती है हमेशा याद रखना मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिज्म है। कवक जो होता है किस प्रकार का है? मल्टी सेलुलर, बहुकोशिकीय होता है। लेकिन ईस्ट जो होती है वो यूनिसेलुलर होती है ना। तो ईस्ट का उपयोग किसमें करते हो? जो है ना फर्मेंटेशन की प्रोसेस में। किसमें? फर्मेंटेशन जो होता है किण्वन, तो फर्मेंटेशन के अंदर, किण्वन के अंदर हमको एल्कोहल बनाने के लिए किसका उपयोग करते हैं? ईस्ट, है ना। किसका इस्तेमाल? ईस्ट। ईस्ट से एक एंजाइम निकलता है जिसका नाम होता है जाइमेज। क्या होता है? जाइमेज। तो जाइमेज एंजाइम जो होता है वही अल्कोहल बनाने में, फर्मेंटेशन की प्रक्रिया में हेल्प करता है। तो आपको याद रखना है यहाँ पर करेक्ट आंसर क्या है? अल्कोहल।
चलिए क्वेश्चन नंबर अपना आठ, which one of the following is form during the respiration, कि श्वसन के दौरान क्या बनता है? तो भाई श्वसन के दौरान क्या बनता है? कार्बन डाइऑक्साइड। श्वसन में कौन सी गैस निकलती है? तो आंसर है कार्बन डाई। क्या प्लांट श्वसन करते हैं? तो प्लांट में भी ये निकली। हाँ याद रखना, बहुत सारे स्टूडेंट ये समझते हैं कि सर पौधे तो ऑक्सीजन छोड़ते हैं, सी ओ टू लेते हैं, लेकिन फोटोसिंथेसिस में होता है वो काम। जब आपसे रेस्पिरेशन पूछा जाए ना श्वसन, क्या पौधे श्वसन के अंदर कौन सी गैस लेते हैं कौन सी, तो श्वसन कोई भी करे, रेस्पिरेशन कोई भी करे, ऑक्सीजन अंदर लेगा, सी ओ टू बाहर छोड़ेगा, ठीक है, याद रखना। तो श्वसन के अंदर। इसके बाद question number nine, in C four plant initial C O two fixation takes place in the chloroplast of, ठीक है। अब जो आपका बंडल सील है, क्रांज एनाटॉमी जो होती है, आखिर होती कहाँ है? क्लोरोप्लास्ट के अंदर। ये जो क्रांज एनाटॉमी पाई जाती है सी फोर प्लांट के अंदर, वो कहाँ होती है? क्लोरोप्लास्ट के अंदर। और क्लोरोप्लास्ट के अंदर क्या होता है, आपको पता है कि भाई भोजन का निर्माण होता है, सी ओ टू का फिक्सेशन होता है, ग्लूकोज का फॉर्मेशन होता है, ठीक है। तो जो सी ओ टू का जो फिक्सेशन होता है, अब आपको पता है कि क्रांज एनाटॉमी में तो दो प्रकार की सेल्स थी, अभी मैंने आपको बताई थी कि क्रांज एनाटॉमी में तो मीजोफिल सेल थी और दूसरी बंडल सी सेल थी, हाँ या ना। ये अभी हमने देखा कि दो प्रकार की सेल थी, एक मीजोफिल और दूसरी बंडल सी सेल। अब ये जो मीजो, अब सी ओ टू का फिक्सेशन कहाँ होता है? पहली बार सी ओ टू का जो स्थिरीकरण होता है, फिक्सेशन कहाँ होता है? यहाँ याद रखना, सी ओ टू का जो फर्स्ट फिक्सेशन होता है, ठीक है, सी ओ टू पहली बार जो फिक्स होती है, तो फर्स्ट सी ओ टू का फिक्सेशन कहाँ होता है? मीजोफिल सेल में, फर्स्ट सी ओ टू फिक्सेशन। और सेकंड बार कहाँ होता है? यहाँ, ठीक है, याद रखना, सेकंड कहाँ होता है? यहाँ। तो first C O two fixation mesophyll cell में और सेकंड सी ओ टू फिक्सेशन होता है बंडल सी सेल के अंदर। तो आप याद रखना spongy mesophyll cell, correct answer क्या हो जाएगा? Spongy mesophyll cell. चलिए question number ten, enzymes are basically, कि एंजाइम्स क्या होता है? तो enzyme are basically protein. Enzymes क्या होते हैं? याद रखना, एंजाइम आर बेसिकली क्या होता है? ऑल एंजाइम्स आर प्रोटीन, याद रखना सभी एंजाइम्स क्या होते हैं, ठीक है, ऑल एंजाइम्स आर प्रोटीन, सभी एंजाइम्स प्रोटीन होते हैं, ठीक है। क्या कोई ऐसा अपवाद है जो एंजाइम है लेकिन प्रोटीन नहीं है? क्या कोई ऐसा अपवाद है? तो इसका एक अपवाद है, लिख लेना आप। अपवाद जो है, अपवाद क्या होता है? राइबोजाइम, ठीक है, राइबोजाइम एक एंजाइम है, ठीक है, राइबोजाइम जो है, ठीक है, ये अपवाद मतलब एक्सेप्शन, ये क्या है? एक्सेप्शन है, याद रखेंगे आप, क्या है? एक्सेप्शन है, ठीक है। तो राइबोजाइम एक एंजाइम है, ठीक है, बट इट इज आरएनए। अब आपको पता है आरआरएनए, राइबोजाइम एंजाइम तो है लेकिन साथ साथ में एक आरआरएनए होता है, तो आरआरएनए है, ये प्रोटीन नहीं है, ठीक है, एंजाइम की तरह काम तो करेगा लेकिन प्रोटीन नहीं है। तो आरआरएनए क्या होता है? आपको पता है न्यूक्लिक एसिड है ना, आरआरएनए क्या होता है? न्यूक्लिक एसिड होता है ना, तो न्यूक्लिक एसिड थोड़ी प्रोटीन है, प्रोटीन अलग होता है, न्यूक्लिक एसिड अलग, इसलिए अपवाद है। बाकी सभी एंजाइम्स क्या होते हैं? हमेशा प्रोटीन होते हैं, ठीक है। चलिए आगे पढ़ते हैं question number 11, the first stable compound form in the photosynthesis of C three plant. कि भाई जो सी थ्री पौधे होते हैं उनमें पहला स्थायी उत्पाद क्या बनता है? सी थ्री पौधों के अंदर पहला स्थायी उत्पाद क्या होता है? तो आंसर है फॉस्फोग्लिसरिक एसिड, पीजीए। क्या बनता है? सी थ्री प्लांट जो होते हैं उनमें फोटोसिंथेसिस के जो रिएक्शन जब चलती है, कौन सी, कैल्विन साइकिल जब चलती है, तो कैल्विन साइकिल के अंदर पहला जो स्थायी उत्पाद बनता है, फर्स्ट है ना, तो पीजीए बनता है। क्या बनता है? पीजीए, फॉस्फोग्लिसरिक एसिड है ना, पहला स्थायी। और वहां पर सी ओ टू फिक्स कौन कराता है? एंजाइम कौन सा होता है? ठीक है, एंजाइम आपने पढ़ा होगा, रोबिस्को एंजाइम कौन सा होता है? रोबिस्को एंजाइम होता है ना। और सी ओ टू एक्सेप्टर कौन होता है? सी ओ टू एक्सेप्टर, ठीक है, सी ओ टू एक्सेप्टर जो होता है वो आर यू बी पी होता है। कौन सा? Are you B P. चलिए क्वेश्चन नंबर 12, नेक्स्ट है question number 12, which one of the C four plant. भाई सी फोर प्लांट कौन सा है? तो आंसर है sugar cane. C four plant sugar cane होता है, ठीक है, मक्का होता है, बाजरा होता है, ठीक है, इसके बाद अपना सोरगम ज्वार होता है। ये चार तो आपको याद रखना ही है, अधिकतर यही पेपर में ज़्यादा पूछे जाते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्टीन, तेरह, Hill reaction complete in, Hill reaction, बोले सर ये कौन सी अभिक्रिया है? तो हिल रिएक्शन जो होती है उसको हम लाइट रिएक्शन कहते हैं ना। हिल रिएक्शन जो है, ठीक है, इसको क्या बोलते हैं? लाइट रिएक्शन कहते हैं। यहाँ पर जनरली पूछा जा रहा है इसका नाम क्या है ना, हिल रिएक्शन का दूसरा नाम, तो हिल रिएक्शन का दूसरा नाम लाइट रिएक्शन होता है, ठीक है। जो प्रकाशिक अभिक्रिया होती है कहाँ कंप्लीट होती है? तो लाइट रिएक्शन कहाँ चलती है? ग्रेना थाइलेकोइड और स्ट्रोमा, याद रखना कहाँ चलती है? क्लोरोप्लास्ट के ग्रेना थाइलेकोइड जो होता है, क्लोरोप्लास्ट का grana thylakoid and stroma thylakoid, याद रखना आप, कहाँ चलती है? ग्रेना थाइलेकोइड और स्ट्रोमा थाइलेकोइड के अंदर यह अभिक्रिया चलती है। कौन सी? हिल रिएक्शन या लाइट रिएक्शन। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 14, ठीक है, क्वेश्चन नंबर तेरह, सॉरी चौदह, which one of the following used the discovery of the Calvin cycle, है ना, following used during the discovery of the Calvin cycle. तो कैल्विन साइकिल की खोज के लिए किसका उपयोग किया गया? क्या स्पाइरोगायरा का, क्या वोल्वॉक्स का, क्या क्लेमाइडोमोनास? तो आंसर है क्लोरेला। भाई जो कैल्विन साइकिल है ना, तो कैल्विन वैज्ञानिक जो थे, कैल्विन बेंसन, ठीक है, ये दो वैज्ञानिक थे, इन्होंने, ठीक है, कैल्विन साइकिल की खोज के लिए क्लोरेला, कौन सी एल्गी? क्लोरेला, कौन सी शैवाल? तो क्लोरेला शैवाल है ना, एंड सैंडेस्मस, ठीक है, सैंडेस्मस एल्गी है ना, इन दोनों एल्गी का क्या किया, उपयोग किया है ना। और किस टेक्निक का? तो ऑटो रेडियो आइसोटोपी टेक्निक और क्रोमेटोग्राफी टेक्निक का उपयोग करके है ना इन्होंने कैल्विन साइकिल की डिस्कवरी की है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट क्वेश्चन है Who proved that oxygen evolved in the photosynthesis comes from the water. मैंने आपको अभी बताया कि प्रकाश संश्लेषण में निकलने वाली ऑक्सीजन वाटर से आती है, जल से। ये बात सबसे पहले प्रूव किसने करके बताई, ठीक है, ये बात दुनिया को बताई किसने किया। देखो कि प्रकाश संश्लेषण के दौरान जो गैस निकलती है, प्रकाश संश्लेषण के दौरान जो गैस निकलती है वो कहाँ से आती है, वाटर से आती है। कहाँ से आती है, वाटर से आती है। तो ये बात बताई किसने, दुनिया में सबसे पहली बार प्रूव करके किसने बताया, प्रूव करके, है ना। तो सबसे पहले तो बोन नील ने बताया था, ठीक है, याद रखना ये बात सबसे पहले किसने बताई थी, बोन लीन के द्वारा। किसके द्वारा, वोन नील के द्वारा इसको बताया गया था, ठीक है। अब यहाँ पर बोन नील ऑप्शन में क्या नहीं है। अब बोन नील का जो एक्सपेरिमेंट था उसका, ठीक है, और तीन वैज्ञानिक और थे, इसने जो बताया कि भाई ऐसा ऐसा होता है कि फोटोसिंथेसिस में ऑक्सीजन गैस वाटर से आती है, बोला ये सही कह रहा है कि नहीं कह रहा, व्यक्ति झूठ भी बोल सकता है। तो इसके कार्यों का एक्सपेरिमेंटली प्रूव करके किसने बताया, तो आंसर है रूबेन हासित कामिन। तो यहाँ पर आंसर आएगा ये, ठीक है। इन्होंने वर्क करके बताया, इन्होंने ऑक्सीजन 18 आइसोटोप का इस्तेमाल करके ये प्रूव करके बताया कि फोटोसिंथेसिस में निकलने वाली ऑक्सीजन वाटर से आती है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, in the process of photosynthesis water molecules breaks in, है ना, वाटर मॉलिक्यूल का ब्रेक को क्या बोलते हैं, तो आंसर है इसको क्या बोलेंगे हम, रेड ड्रॉ, फोटोलाइसिस या फोटोफॉस्फोरिलेशन या कार्बन। तो आंसर है फोटोलाइसिस। अभी मैंने आपको बताया ना कि फोटोसिंथेसिस में एच टू टूट कर ऑक्सीजन निकलती है, तो प्रकाश संश्लेषण की अभिक्रिया में, ठीक है, ऑक्सीजन गैस जो निकलती है वो वाटर से निकलती है। वाटर के टूटने को, वाटर के ब्रेक होने को, ऑक्सीडेशन को क्या कहते हैं, फोटोलाइसिस कहते हैं। क्या कहते हैं, फोटोलाइसिस कहते हैं। क्वेश्चन नंबर सत्रह, insectivorous plants usually survive in. भाई इंसेक्टिवोरस प्लांट किस मिट्टी में रहते हैं, जिसमें नाइट्रोजन की कमी होती है ना। इंसेक्टिवोरस प्लांट कीटों को खाते हैं ना, इसका मतलब क्या है, कीटाहारी पादप। क्या है, कीटाहारी पादप, है ना। अब जो कीटाहारी पादप हैं, इंसेक्टिवोरस प्लांट है, कीटाहारी पादप जो होते हैं, याद रखना कीटाहारी पादप। अब ये जो कीटाहारी पादप हैं भाई, ये कीटों को क्यों खाते हैं, नाइट्रोजन की कमी को पूरा करने, है ना, नाइट्रोजन की कमी को पूरा करने के लिए। आपसे कोई पूछे कि भाई इंसेक्टिवोरस प्लांट जो हैं, कीटाहारी पौधे, कीटों को क्यों खाते हैं, तो नाइट्रोजन की कमी को पूरा करने के लिए। तो जिस मिट्टी में नाइट्रोजन की कमी रहती है, ठीक है, उसके अंदर क्या करते हैं, ज़्यादा ग्रो करते हैं वहाँ पर, क्या ना, चलिए तो क्या हो जाएगा, वहाँ पर नाइट्रोजन की कमी पूरी हो जाएगी। इन शरीर है ना, इंसेक्ट फिर मरेंगे, फिर वहाँ पर इन नाइट्रोजन की कमी को पूरा हो जाएगी। चलिए, the first acceptor of CO two in the C four plant. अभी थोड़ी देर पहले क्वेश्चन था कि सी फोर प्लांट में सी ओ टू का पहली बार फिक्सेशन कहाँ होता है, तो हमने पढ़ा था कि मीजोफिल सेल में।
CO2 है ना, सी फोर प्लांट के अंदर पहली बार, ठीक है, मीजोफिल सेल के अंदर सी ओ टू फिक्स होती है ना, सी ओ टू का फिक्सेशन होता है फर्स्ट बार। सेकंड बार मैंने आपको बताया था बंडल सी सेल में, तो लेकिन यहाँ पर ये पूछना है कि सी ओ टू को फिक्स कौन करता है, वो केमिकल का नाम बताओ, तो आंसर है पीईपी। कौन होता है? तो याद रखना है फर्स्ट सी ओ टू एक्सेप्टर कौन होता है, पीईपी, फॉस्फोइनोल पाइरुवेट। तो आंसर क्या आएगा, फॉस्फोइनोल पाइरुविक एसिड, है ना, पीईपी होता है, फॉस्फोइनोल पाइरुविक एसिड। चलिए इसके बाद क्वेश्चन नंबर 19, हु डिस्क्राइब, ठीक है, C four pathway for the first time है। सी फोर प्लांट की खोज किसने की, सी फोर पाथवे किसने देखा, किसकी खोज, तो हैच स्लैक, याद रखना सी फोर प्लांट का एक और है, सी फोर को क्या कहते हैं, हैच स्लैक पाथवे भी कहते हैं। इन्होंने शुगर केन की लीव्स के अंदर, किसमें, गन्ने की पत्तियों में भाई बताया कि देखो ऐसा ऐसा होता है, ठीक है ना, कि पहले बनने वाला पहला उत्पाद जो होता है, ठीक है, चार कार्बन वाला ओ ए ए होता है, ठीक है, चार कार्बन वाला ओ ए होता है। चलिए क्वेश्चन नंबर 20, ठीक है, question number 20, current C O two percentage in the atmosphere, तो आंसर है पॉइंट जीरो थ्री परसेंट, है ना। अब ये थोड़ा इंक्रीज हो गई है, ठीक है। अभी आप है ना आई पी सी सी की रिपोर्ट देखोगे, आई पी सी सी है ना, आपको करेक्ट सी ओ टू की परसेंटेज के बारे में यहाँ मिलेगा ना। अभी कुछ ही दिन पहले है ना इंटर गवर्नमेंटल पैनल ऑफ, ठीक है, जो कार्बन ये पैनल है, यहाँ से क्या निकलती है, हर साल एक क्लाइमेट पे एक रिपोर्ट निकलती है, climate change, inter panel, inter governmental panel और क्लाइमेट चेंज, ठीक है। तो यहाँ से हर साल एक रिपोर्ट जारी होती है, बताते हैं कि वैश्विक भर में सी ओ टू जो है, सी ओ टू का इमिशन कितना हो रहा है, सी ओ टू के निकलने के कारण क्लाइमेट पर क्या परिवर्तन पड़ रहा है। इस रिपोर्ट के बारे में आपको जानना चाहिए, क्योंकि इस है ना जितनी ज़्यादा ग्लोबल वार्मिंग होगी उसका सबसे ज़्यादा एडवर्स इफेक्ट इंडिया और पाकिस्तान, दो ये दो देश हैं, इनके क्लाइमेट पर पड़ने वाला है। इस रिपोर्ट के अंदर ये बताया गया है कि सी ओ टू की कंसंट्रेशन के कारण भारत की जो मौसम है, जलवायु, इस पर बहुत ही ज़्यादा एडवर्स इफेक्ट पड़ने वाला है कि कभी बहुत भयंकर बाढ़ आना, कभी बहुत भयंकर सूखा पड़ना, ठीक है। तो वर्तमान में पॉइंट जीरो थ्री परसेंट यही पेपर के अंदर आती है अभी, ठीक है। तो आई होप दोस्तों ये जो आपको ट्वेंटी क्वेश्चन है, इसके साथ साथ में बहुत सारी चीज़ें अपन ने डिस्कस की, आपको समझ आई होंगी। अगर आप ऑफलाइन क्लासेस भी करना चाहते हैं, R H O, I B P S E F O, S S D है ना, S S D O, quality controller, किसी भी AGRICULTURE Competitive exams के लिए अगर आप ऑफलाइन क्लास स्टार्ट करना चाहते हैं तो हमारा सेंटर है मध्य प्रदेश इंदौर के अंदर नवलखा पर, ठीक है। आप इन दिए गए नंबरों पर, ठीक है, ये हमारा नंबर है nine one three one three eight seven two zero four. तो आप है ना, आपको अगर ऑफलाइन पढ़ने एक बार जो अच्छे टॉपिक हैं जैसे plant physiology, genetics, breeding, pathology, इनको आप अच्छे से समझना चाहते हैं तो आप हमारे ऑफलाइन बैच को ज्वाइन कर सकते हैं, जो अभी सात मार्च से स्टार्ट हुआ है, ठीक है। अभी बहुत ज़्यादा कुछ हुआ नहीं है तो आप बिल्कुल स्टार्ट कर सकते हैं। तो एग्जाम से पहले तक जो सारे इंपॉर्टेंट टॉपिक है वो आपको मैं पढ़ा दूंगा ऑफलाइन के अंदर, साथ साथ में ऑनलाइन। तो हम ऑफलाइन प्लस ऑनलाइन मोड रखेंगे तो आपका सिलेबस भी हो जाएगा और आपकी बेहतर प्रिपरेशन हो जाएगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर, तब तक के लिए जय हिंद।